HELLO N' WELCOME BACK guys. तो आज का हमारा यहाँ new video है जिसके अंदर हमको पढ़ना है Aims और objectives of inclusive education. आपको मैंने inclusive education की नीड और उसकी इम्पोर्टेंस लास्ट वीडियो में करवाई थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल में जाके पिछले वीडियो पे क्लिक कर लेना। इसका जो पिछला वीडियो है वो उसी के ऊपर था, मतलब कि नीड्स और इम्पोर्टेंस ही मैंने उसमें पढ़ाया आपको, तो आप उसमें जाके पढ़ सकते हो। ओके फ्रेंड्स, तो ये बहुत इजी topic था, पॉइंट्स टू पॉइंट्स समझाया था मैंने उसे। फिर उसके बाद आता है Aims और objectives of inclusive education की उसके एम क्या है, वो किस चीज़ के लिए हम उसे inclusive education को अपनी रेगुलर लाइफ में यूज़ कर रहे हैं या फिर inclusive education किस लिए पढ़ाई जाती है। ओके फ्रेंड्स, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। <clears throat> The main, मैं यहाँ पे आपको एकदम पॉइंट टू पॉइंट ही समझाऊंगी, बिल्कुल भी एक्स्ट्रा आपका टाइम नहीं लेना चाहती। तो आप जहाँ से मेन हमारा शुरू हो रहा है वहाँ से पढ़ लेते हैं। Main aim of inclusive education can be describe in the following forms. मतलब जो मेन Aims है या फिर ऑब्जेक्टिव है inclusive education के, वो यहाँ पे आपको पढ़ाए जा रहे हैं। ठीक है, तो अब आपका फर्स्ट पॉइंट है, the main aim of inclusive education is to create educational environment of disabled children so that every children may participate in the teaching learning processes actively, may take learning level high. मतलब कि inclusive education का मेन एम क्या है? मेन एम ये है कि एजुकेशनल एनवायरनमेंट को बढ़ावा मिले, किसके लिए? जो बच्चे डिसेबल्ड हैं उनके लिए, ताकि हर एक हर एक चाइल्ड को या फिर हर एक स्टूडेंट को, इंडिविजुअल को पार्टिसिपेट करने का मौका मिले किसमें? लर्निंग, टीचिंग लर्निंग प्रोसेसेस के अंदर, जो कि उनको और हाई लेवल पे ले जाएगी और ज़्यादा पढ़ने के लिए उनको <clears throat> कह सकते हैं कि उनका जो अपॉर्चुनिटी होगी पढ़ने के लिए, ताकि वो और ज़्यादा उनके लिए बढ़ती रहे time to time. Okay friends, तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, the aim of inclusive education is to develop inherent talent of children because different type of talents are included in disabled children. For the development of these talents, proper guidance is given in inclusive education. अब यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे एम बताया गया है inclusive education का कि जो छुपा हुआ टैलेंट होता है बच्चों को उसे ढूंढना। अब छुपा हुआ टैलेंट जो होता है वो नॉर्मल बच्चों में भी होता है और डिसेबल चिल्ड्रन में भी होता है, बट यहाँ पे बात डिसेबल चिल्ड्रन की हो रही है, तो डिसेबल चिल्ड्रंस के अंदर हमें जितना भी उनका हिडन टैलेंट है उसको सर्च आउट करना है, फिर उसको आ, हमारी लाइफ के अंदर, मतलब कि उस इंडिविजुअल की लाइफ में, ताकि वो प्रैक्टिस करके अपना प्रोफेशन कोई अच्छे से आ, ले सके, ताकि वो उसकी लाइफ के अंदर काम आ सके, उसको बढ़ावा देना है। ठीक है, तो थर्ड पॉइंट है हमारा, the main the main aim of inclusive education is to remove the obstacle in which.
Are found in the way of following learning. और मेन एम ये भी है inclusive education का कि जितने भी उनकी पढ़ाई में दिक्कत आ रही है, मतलब कि जो डिसेबल्ड चिल्ड्रन होते हैं किसी भी तरीके से उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती है पढ़ने के टाइम पे, तो उस जो पढ़ने के टाइम पे जितने भी उनको प्रॉब्लम आती है उसको ख़त्म करना है इसका एम inclusive education का, और उनकी लर्निंग को बढ़ावा देना है। These obstacles are related to, अब जो इनको पढ़ने में प्रॉब्लम्स आती हैं कौन-कौन सी आती है, अब हमें प्रॉब्लम डिस्कस कर लेते हैं। ऑब्स्टिकल जो होते हैं उनके पढ़ने में क्या-क्या होते हैं, करिकुलम यानी कि सिलेबस आपका, टीचर्स कितना ध्यान देते हैं नहीं देते हैं। फिर उसके बाद टीचिंग मेथड, अगर टीचर, टीचर आपको पढ़ा रहा है, मतलब उस इंडिविजुअल को पढ़ा रहा है कि जो डिसेबल्ड है, तो उसको कोई उससे प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, ये भी होगा, मतलब कि उसके लिए कौन सा टीचिंग मेथड बेस्ट है उस स्टूडेंट के लिए, हमें ये भी देखना है। फिर उसके बाद है एंड the community etcetera, और जो आसपास की उसकी कम्युनिटी है उसको भी ध्यान में रखते हुए उसके जितने भी ऑब्स्टिकल हैं हमें दूर कराने। कम्युनिटी का मतलब ये होता है, यहाँ पे अगर डायरेक्ट देखा जाए तो उसके आसपास के लोग जो नॉर्मल होते हैं वो तो आसानी से पढ़ लेंगे, बट वही एक इंडिविजुअल ऐसा रहेगा जो पढ़ने में थोड़ा सा स्लो होगा, या फिर हो सकता है कि उसकी कैचिंग पावर अच्छी हो बट लिखने में वो इतना फुर्तीला ना हो, क्योंकि उसके अंदर कुछ ना कुछ डिसेबिलिटी है इसलिए, ठीक है। तो ये इसके ऑब्स्टिकल थे, इसलिए inclusive education इनको भी दूर करने में हेल्प करती है। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट है, the main aim of inclusive education is to make reform reformation of curriculum because under the curriculum is constructed in such a way that general and disabled both the students may be benefited. अब जो हमने यहाँ का हमने लास्ट पॉइंट में ये देखा था कि जो इनका करिकुलम है ये भी एक तरीके से ऑब्स्टिकल बन जाता है इनके लिए। हम्म, अगर inclusive education का एम देखा जाए तो इस मतलब ऑब्स्टिकल को दूर करने के लिए inclusive education चलाई गई है ना। तो अब यहाँ पे ये बात आई है जो इनको करिकुलम से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है तो उस करिकुलम को थोड़ा सा चेंज कर दिया जाता है ताकि जितनी भी उनको प्रॉब्लम्स आ रही हैं उस करिकुलम में उसको चेंज करके वो मेथड वहाँ पे यूज़ किए जाएं जो उनके लिए इजी हैं थोड़े। ओके, तो ये हो गया। नेक्स्ट पॉइंट है, in inclusive education system students are given quality education. For this cooperation of government, community, government organization is also, also taken so that the quality education may be given to the activities. अब यहाँ पे क्या बात की जा रही है कि inclusive education को बढ़ावा देने के लिए और inclusive education जो हम स्टूडेंट्स को दे रहे हैं काफ़ी अच्छी हो, तो उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें काम करती हैं। गवर्नमेंट का कॉपरेशन, हमारी जो कम्युनिटी है, गवर्नमेंट का ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये सभी चीज़ें जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं for the quality of education, for the good quality of education in the field of inclusive education as well as simple education which is for the normal students. ठीक है फ्रेंड्स, तो सिक्स पॉइंट है हमारा, teachers are trained through various type of activities. Teachers जो होते हैं, अब के एम पढ़ रहे हैं तो इसके अंदर हम टीचर्स की भी बात करेंगे। अब जो इनकी टीचर्स की जो ट्रेनिंग होती है वो भी बहुत अलग-अलग तरीके की होती है। दे आर टोल्ड, उनको बताया जाता है what kind of behaviour child have, मतलब कि बच्चों का व्यवहार कैसा होते हैं, कैसा होता है, and what precaution should be taken in teaching them. और मतलब कि अब हम बात कर रहे हैं टीचर्स के बारे में, तो टीचर्स मैं आपको ये बता रही हूँ दोबारा से, जब टीचर कोई ट्रेनिंग लेने जाता है तो वहाँ पे बच्चों को, बच्चों का बिहेवियर, उनके एक्शन, अगर वो कुछ करते हैं क्लास में या फिर अगर टीचर उनको कुछ बोलता है तो उनका क्या रिएक्शन होएगा, वो टीचर को बताया जाता है कि इस सिचुएशन में आपको कैसे रिएक्ट करना है, आपको बच्चों को मारना पीटना नहीं है, बहुत पोलाइटली समझाना होता है। ओके, तो यही पॉइंट इस पॉइंट में दिया हुआ है। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम ये सिक्स पॉइंट ही करेंगे। आगे जो सेवन टू इलेवन पॉइंट है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगी, क्योंकि क्यों अगर मैंने ये सारे पॉइंट्स एक ही वीडियो में डाल दिए तो आपके लिए बहुत लंबा हो जाएगा देखना, और मैं ज़्यादा वीडियो लंबा बनाना चाहती नहीं हूँ, इसीलिए जो बाकी के पॉइंट्स हैं हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज के लिए ही बस इतना ही। अगर आपको कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, और चैनल को सब्सक्राइब करो। इस पर मैं आपको वीडियो जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करती हूँ, तो आप जितना हो सके उतना इस चैनल को शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बेल बटन को ऑन करो, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन बहुत जल्दी मिल जाएगा। तो बस यही कहना था, और thank you for watching this video.